बगवान शिव का मंदिर अनेको स्थान पर है लेकिन जो मंदिर छत्री मस्तित है वह अपने आप में ही अध्वत है इस मंदिर में मापारवदी और बगवान शिव की ही मूर्ती में भी राजमान है जो लोगों को साक्षा दूप में दर्शन दे रहे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि इनका नाम मगरु महादेव क्यों पड़ा तो हम आपको बताएंगे कि इनका नाम मगरु महादेव कैसे पड़ा भगवान भूले नाच जहां भूतों के नाथ है वहीं वह भूले भी है उनकी तपस्या तो असुर भी करते थे लेकिन उन्होंने असुरों का संगहार भी किया है और स्रिष्टी की रक्षा भी की है देवताओं के हित के लिए समुद्र मंधन के दौरान विश्पान भी कर लिया जिसकी वज़े से इनका नाम नील कंट पड़ गया था इनके कई नाम है कई रूप है इन्हें जिन भी रूप में भक्त देखते हैं वे उसी रूप में भक्तों के समक्ष को जाते हैं इनका रूप मगरू महादेव का भी है कहा जाता है कि वैसे तो इनका नाम महादेव ही है लेकिन पांडव काल में जब पांडव यहां पर आये थे उस वक्त इन्हें मूर्ती के रूप में पांडव ने स्थापित किया था उन्हेंने महादेव की तपस्या की थी और मगरू इस थान का नाम है इसलिए इन्हें मगरू महादेव के नाम से ही चारा जाता है इनके प्रती लोगों की खासी आस्ता देखने को मिलती है यहाँ पर लोग कई मार्क के जरिये पहुँचते हैं साराज क्षेतर में सित्पूरे विधान सभा क्षेतर का एक मातर प्राचिन शिव मंदिर मग्रू महादेव जो जिला मुख्याले मंडी से लगभग सौ किलोमीटर की दूरी पर सित्पे हैं इस मंदिर तक पहुँचने के लिए कई मार्क अपनाए जाते हैं रामपूर की नौर इत्यादिक खेतरों के लोग रामपूर छत्री मार्क द्वारा करसोग से शिमला तथा देश के अन्य भागों से आने वाले लोग शिमला छत्री और कुल्लू बाली चौकी से आने वाले श्रधालू गार्ण गुसाइल छत्री का मार्ग अपनाते हैं यह लकड़े से बना मंदिर अपने आप में ही एक अधुत मंदिर है जिसके सबसे बड़ी विशेशता है इस मंदिर की छत पर अंकित समपूर्ण महाबारत और कृशन लीरा जिसके मिसाल हिवाशन के किसी और मंदिर में नहीं मिलती स्थानिय लोगों के अनुसार इस शेली का प्राचिन मंदिर पुरे हिवाशन में नहीं है कि वंदिती के अनुसार इस पर निर्वेत प्रकाश कारे किसी अलोगे के निर्देश अनुसार हुई है कि ये चैनल के लिए क्या आतोशन के रिफो मन मंदिर में वास है तेरा तेरी छबी बसाई प्यासी आत्मा बन के जोगन तेरी शरण में आई तेरे ही चरणों में पाया मैंने ये विश्रा ऐसी सुबा ना आए आए न ऐसी शाम जिस दिन जुबा पे मेरी आए न शिकाना ऐसी सुबा ना आए आए न ऐसी शाम धर मैं वक्त एक चोड़े से बीका बीकी उस वार आपको बताएंगे कि इस मंदिर का निर्मान कब और कैसे हुआ जिवा मेरे महादेवा महादेवा ओ महादेवा